आज मैंने सोचा कुछ मीठा हो जाए तो मैंने बनाया है आज प्रशाद वाली मीठी कलर्फूल सी बूंदी तो चलिए बनाते हैं फटा-फट सी रेसिपी लेकिन उसके पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बूंदी के लिए सबसे पहले बनाएंगे हम चीनी का शीरा इसके लिए मैंने दो कटोरी चीनी लिया है जिसमें मैं एक कटोरी पानी मिलाऊंगी और शीरा बनाऊंगी अब मैं बनाऊंगी बूंदी का बैटर. इसके लिए मैंने 2 कटोरी बेसन लिया है. अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालोंगी और इसका एक थिक सा बैटर बनाएंगे. पानी आप थोड़ा थोड़ा करके डाले, एक साथ ना डाले. अच्छे से इसको हम फेटेंगे ताकि इसमें कोई भी दाना ना रहे देखिए ये बैटर कितना स्मूध सा बना है इसमें कोई भी लंस नहीं है इसकी ठिकनेस बिल्कुल ऐसी ही रहेगी ना जादा गाड़ी और ना जादा पतली तो बैटर हमारा तयार है अब मैं थोड़ा सा बैटर अलग सी एक कटोरी में निकाल लूँगी इस बैटर में मैं चुटकी भर रेड कलर मिक्स करूँगी इसको अच्छे से फेट लूँगी और हमारे रेड कलर की बूंदी का बैटर तयार है और अब बचे हुई बैटर में मैं औरेंज इश यलो कलर मिलाऊंगी इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब इन दोनों बैटर को हम करी 10 मिनिट के लिए रख देंगे आप देख सकते हैं हमारा शीरा भी तयार है यह हाथ में चिपक रहा है इसका मतलब यह परफेक्ट है अब मैं इसमें 3 से 4 बून गुलाब जल के मिक्स करूंगी आप चाहे तो इलाइची या फिर केवडा वाटर यूज कर सकते हैं बून्दी बनाने के लिए घी को मैंने यहां गरम कर लिया है अब मैं एक छन्नी लूँगी और उसमें इस बैटर को डालूँगी और आप देख सकते हैं नीचे बैटर गिर रहा है और बून्दिया बनना शुरू हो गई है यह हमारी यलो कलर की बून्दी तयार है चार से पाच मिनट तक हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक यह कुरकुरी नहीं हो जाती अब मैं इसको चीनी के शीरे में डाल दूँगी पास से छे मिनट तक हम इसको शीरे में रखेंगे और फिर निकाल लेंगे अब हम रेट कलर की बून्दी बनाएंगे आप चाहे तो घी की जगा तेल भी यूज कर सकते हैं या फिर दोनों मिक्स करके देखा बून्दी बनाना कितना असान है इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे पास से छे मिनट तक उसके बाद शीरे में डाल देंगे मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं मीतामोत्रा अंडरस्कोर किचिन मैं आपको मिलूँगी अपनी नई रेसीपी के साथ थैंक यू